नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 19 अक्टूबर को 80 साल बाद दिखेगा शरद पूर्णिमा का चांद, चार राशियों की लगेगी लॉटरी। दोस्तों, 19 अक्टूबर 2021 को है पूर्णिमा का दिन, वह भी शरद पूर्णिमा का दिन, जो कि सभी पूर्णिमाओं में से सबसे ज़्यादा शुभ और फलदायी पूर्णिमा मानी जाती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह दिन शास्त्रों के अनुसार बहुत ही खास होता है। दोस्तों, साल भर की सभी पूर्णिमाओं में से शरद पूर्णिमा का दिन विशेष महत्व माना जाता है। अश्विनी मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली शरद पूर्णिमा का महत्व बहुत खास होता है और इस बार यह 19 अक्टूबर दिन मंगलवार को पड़ रही है। इस दिन चंद्रमा अपनी पूर्ण कलाओं से परिपूर्ण होते हैं, यानी कि 16 कलाओं से परिपूर्ण होते हैं और इस दिन चंद्रमा अमृत की वर्षा करते हैं। साथ ही इस पूर्णिमा को कोजागर पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो पूरे वर्ष में 12 महीनों की 12 पूर्णिमा होती है और सभी का अपना अपना महत्व धर्म ग्रंथों तथा पुराणों में बताया गया है, लेकिन जो शरद पूर्णिमा होती है इस दिन चंद्रमा अपनी पूर्ण कला और पूरी शक्ति के साथ इस पृथ्वी के निकट आ जाते हैं और काफ़ी चमकीले दिखाई देते हैं। जी हाँ दोस्तों, और इस बार तो कई वर्षों के बाद ऐसा चमकीला चांद दिखेगा। 16 कलाओं से परिपूर्ण होकर पृथ्वी पर अमृत की वर्षा करते हैं चंद्रमा। तथा इस दिन माता महालक्ष्मी जी का प्रागट्य भी हुआ था। ब्रजमंडल में भगवान श्री कृष्ण ने रासलीला का आयोजन भी इसी दिन किया था, इसलिए इस शरद पूर्णिमा को सर्व विशेष माना जाता है। हमारे पुराणों में ऐसा लिखा हुआ है कि आज भी ब्रजमंडल की भूमि पर शरद की पूर्णिमा की रात में भगवान श्री कृष्ण रास रसाने के लिए आते हैं और भक्तों की मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। तथा इस रात्रि में चंद्रमा अपनी संपूर्ण कलाओं से युक्त होकर पृथ्वी के निकट आकर अमृत की वर्षा करते हैं और सबसे ज़्यादा चमकीला भी दिखाई देते हैं। इसलिए शरद पूर्णिमा के दिन जो भी उपाय किए जाते हैं, जो भी कार्य किए जाते हैं, वह परम सिद्धदायक माने जाते हैं। शरद पूर्णिमा के दिन चांद का दर्शन करना विशेष माना जाता है। साथ ही चंद्रमा को अर्घ देना बहुत अच्छा माना जाता है। चंद्रमा को आप शरद पूर्णिमा की रात निश्चित तौर पे एक लोटे जल में थोड़ा सा दूध और थोड़ा सा चावल मिश्री डाल के अर्घ दें, अपनी मनोकामना बोले तो अतिशीघ्र मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। हमारे पुराणों में ऐसा लिखा हुआ है कि माता महालक्ष्मी जी का प्रागट्य का दिन शरद पूर्णिमा का दिन कहलाता है। इस दिन भगवती लक्ष्मी जी का प्रागट्य हुआ था, इसीलिए माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए शरद पूर्णिमा का दिन विशेष उपाय इस दिन किए जाते हैं। जी हाँ, लेकिन इस बार शरद पूर्णिमा को लेकर थोड़ी सी भ्रमपूर्ण स्थिति निर्मित हुई है, क्योंकि दो दिन है, लेकिन यहाँ पर 19 तारीख की शाम को पूरी रात चूँकि चंद्रमा रहेंगे और 20 को आठ बजकर कुछ ही मिनट तक रहेंगे, इसलिए 19 अक्टूबर के दिन आप ये व्रत और ये उपाय कर सकते हैं। इस दिन अपने घर की साफ सफाई जरूर करें ताकि माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा दृष्टि आपके घर में बनी रहे। दोस्तों, इस पूर्णिमा के दिन निकलने वाला चांद 80 साल के इतिहास में सबसे बड़ा और चमकीला चांद रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि इस दिन चंद्रमा बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है और इसकी किरणें निकलती है जो काफ़ी ज़्यादा सकारात्मक होती है और उनमें से बहुत सारा लाभ होता है। दोस्तों, मानता है कि शरद पूर्णिमा के दिन व्रत करने से सभी मनोकामनाएं अतिशीघ्र पूरी होती है। और दोस्तों, इस दिन को आप जागृत यानी कि इसे कोजागर पूर्णिमा इसलिए कहते हैं क्योंकि इस दिन अगर आप जागरण करें तो माता लक्ष्मी जी अति प्रिय आपके ऊपर खुश हो जाती हैं। दोस्तों, यह पूर्णिमा अन्य पूर्णिमाओं के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय मानी जाती है। मान्यता है कि यह दिन जब चंद्रमा अपने सोलह कलाओं से परिपूर्ण होकर पृथ्वी पर अमृत की वर्षा करता है तो दोस्तों इस दिन में इस दिन को और भी खास बना देते हैं। दोस्तों, बता दें कि माता लक्ष्मी जी और भगवान विष्णु जी की पूजा इस दिन जरूर करनी चाहिए, ऐसा विधान है, क्योंकि भगवान विष्णु जी को पूर्णिमा बहुत प्रिय मानी जाती है। इस दिन व्रत रखना चाहिए भगवान विष्णु जी का, उन्हें आरती करें, पीले वस्त्र, पीले फल, पीले वस्त्र अर्पित करें और हल्दी का टीका लगाएं। साथ ही शरद पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी जी अत्यंत प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। इसके साथ ही शरद पूर्णिमा के दिन रात्रि खीर बनाकर और इसे आकाश के नीचे खुले जगह पर रख दें और फिर अगले दिन या एक बजे के बाद इस खीर को प्रसाद के रूप में आप ग्रहण किया जाता है। मानता है कि इस खीर में अमृत होता है और यह कई सारे रोगों को दूर करने में सक्षम होता है, संतानहीन को संतान देता है दोस्तों, और धन धनहीन वाले वालों को धन धन से परिपूर्ण कर देता है। ज्योतिष शास्त्र की माने तो इस दिन कई सारे शुभ योग भी बन रहे हैं। सर्वार्थ सिद्ध योग बन रहा है तो वहीं दोस्तों रवि पुष्य योग भी बन रहा है, जिसका कि लाभ कुछ राशि वालों को मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वालों को ऊपर माँ लक्ष्मी जी अब बहुत ज़्यादा प्रसन्न होने वाली हैं। इन राशियों को और होने वाले लाभ के बारे में आज हम आपको इसके वीडियो में इस बताएंगे और साथ ही आपसे बताएंगे कि यह कौन-कौन सी राशियां हैं जिनको माता लक्ष्मी जी की कृपा इस शरद पूर्णिमा के दिन होने वाला है। तो आपसे विनम्र निवेदन है कि वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें, साथ ही वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, आपको बता दें कि इन राशि वालों का अब भाग्य माता लक्ष्मी की कृपा से खुलने वाला है दोस्तों, जिसके कि अब इनके जीवन में सभी तकलीफों का अंत हो जाएगा। दोस्तों, अब इनके जीवन में अच्छे समय की शुरुआत होने वाली है। इन लोगों को नौकरी के क्षेत्र में अच्छा पद हासिल हो सकता है। इन राशि वाले लोगों के जीवन में अब बड़ी से बड़ी कठिनाइयों को पार करते हुए ये आगे बढ़ते नजर आएंगे। इस दौरान इनका मन सामाजिक कार्यों में अधिक लगेगा और माता लक्ष्मी जी के प्रभाव से अब इनकी किस्मत चमकने वाली है। अब इन्हें लाभ की प्राप्ति होने वाली है।
तो दोस्तों, आइए जान लेते हैं कि आखिर ये कौन कौन सी राशियाँ हैं जिनके ऊपर माँ लक्ष्मी जी इस शरद पूर्णिमा के दिन विशेष रूप से बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हो चुकी हैं और जिनकी लॉटरी लगने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक अवश्य देखें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहली और भाग्यशाली जो राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है यहाँ पर मेष राशि। मेष राशि की जात को बता दें कि शरद पूर्णिमा के दिन बहुत ही खास योग बन रहा है जिसका लाभ आपको मिलने वाला है। अब आपको बड़ी खुशखबरी माँ लक्ष्मी जी कृपा से मिलने वाली है। जी हाँ, बता दें कि 80 सालों के बाद ऐसा खूबसूरत और चमकीला चांद दिखाई देने के कारण इस दिन को और भी ज़्यादा खास बना रहा है, जिसके कारण माँ लक्ष्मी जी बेहद प्रसन्न मुद्रा में रहेंगी। इस दौरान आप व्यापार के लिए कई नए रास्ते खोज लेंगे और व्यापार में आपको दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की से करने से कोई नहीं रोकेगा। लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो माँ लक्ष्मी की कृपा से आपको लाभ जरूर मिलेगा। बिजनेस व्यापार में लाभ होगा, नौकरी में प्रमोशन और सैलरी में वृद्धि के योग भी बने रहेंगे। साथ ही साथ इसमें आपके मान प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। आप अपने जीवन में बड़ा बदलाव देखने को आपको मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपका वैवाहिक जीवन भी काफ़ी अच्छा रहेगा और विवाह आदि संपन्न यानी कि विवाह में जो जिन जातकों की देरी हो रही थी उन्हें एक नए रिश्ते आने की संभावना बनी हुई है। दोस्तों बता दीजिए अगली राशि आती है दोस्तों, वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों को बता दें कि माँ लक्ष्मी की कृपा से शरद पूर्णिमा के दिन बहुत ही ज़्यादा लाभ होने वाला है। कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बनने के कारण आपकी यात्राएं भी हो सकती हैं, विदेश की यात्राएं कर सकते हैं। साथ ही साथ आप अपने जीवन में एक नए काम की जो तलाश कर रहे थे उस काम की यानी कि पूर्ति होती नजर आएगी। साथ ही साथ नए पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार करते हैं तो ज़्यादा लाभ होगा। आपको लॉटरी सट्टा में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा। साथ ही जमीन प्रॉपर्टी बेचकर अच्छा खासा धन लाभ कमा सकते हैं। माँ लक्ष्मी जी की कृपा से बता दें कि बैंकिंग के क्षेत्र से आपको लाभ होगा। बैंक में लोन वगैरह आपका मंजूर हो सकता है। वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा और संतान प्राप्ति के रूप में बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। साथ ही साथ जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त होता नजर आएगा। जीवन साथी के साथ मिलने से धन प्राप्ति के योग बनेंगे। माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा। माता पिता आपके स्वास्थ्य में, माता पिता आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मदद कर सकते हैं, तो वहीं पुराने मित्रों का भी सहयोग प्राप्त होता नजर आएगा। दोस्तों बता दें कि 19 अक्टूबर को कई साल के बाद ऐसा खूबसूरत चांद दिखाई दे रहा है जिसका लाभ आपको मिलेगा और माँ लक्ष्मी जी की विशेष कृपा दृष्टि आपके ऊपर रहेगी। पढ़ाई लिखाई पर आप काफ़ी आगे रहेंगे, पढ़ा हुआ लिखा हुआ याद रहेगा। साथ ही साथ इस समय आप के जो घर में किसी प्रकार के जो स्वास्थ्य संबंधी परेशानी थी अब वो दूर होने वाली है। अब जो दोस्तों अगली यानी जो तीसरी राशि आती है वो है कन्या राशि। कन्या राशि आपको माँ भगवती लक्ष्मी जी की कृपा से अब आपके जीवन में एक नए अवसर मिलेंगे। सोया हुआ भाग्य अब आपका चमकने वाला है। आपका भाग्य अब सातवें आसमान पर रहने वाला है।
घर में धार्मिक कार्यों का आयोजन कर सकते हैं, धर्म कर्म से जुड़े कार्यों में खर्च करते नजर आएंगे। बड़े भाई बहनों का आशीर्वाद मिलेगा। माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से हर काम में आपको तरक्की मिलेगी। और दोस्तों बता दें कि अब आप जो भी चाह रहे हैं, जो भी आपकी इच्छाएं वो पूरी होंगी। वाहन का सुख प्राप्त होगा, नए घर की शुरुआत कर सकते हैं, नई जमीन प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, लॉटरी सट्टे में भाग आजमाएंगे तो लाभ होगा। साथ ही शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में निवेश करते हैं तो आपको लाभ होगा। पहले से अगर निवेश किए हैं तो जरूर दुगना धन लाभ देखने को मिलेगा। इस समय आपका लव लाइफ बहुत अच्छा रहेगा। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देते नजर आएंगे। माँ लक्ष्मी की कृपा से अब आपके दिन, आपके लिए यह खास दिन रहने वाला है। अब जो दोस्तों अगली राशि यानी जो चौथी राशि आती है दोस्तों, बता दे वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के जातकों बता दे कि अब आपके जीवन में माँ लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिलेगा और जो भी कुछ परेशानियां या फिर दिक्कतें थी दूर होंगी। आप इसमें पढ़ाई लिखाई से संबंधित कोई बड़े फैसले ले सकते हैं। अगर किसी प्रकार कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको शत प्रतिशत सफलताएं मिलेंगी। समाज में काफ़ी ज़्यादा मान सम्मान प्राप्त होंगे, प्राप्त करेंगे और इसमें आप लोकप्रियता भी हासिल करेंगे। साथ ही आप अपनी वाणी से लोगों को मोहित करते नजर आएंगे, आकर्षित करते नजर आएंगे। साथ ही बता दें कि राजनीति में भी आप एंट्री ले सकते हैं, राजनीति में आपको लाभ हो सकता है। और साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि इस समय आपके घर में कोई शुभ मंगल कार्य हो सकते हैं। साथ ही प्रेम जीवन में सुधार देखने को मिलेगा, तो वहीं वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छा रहेगा। जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा, कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे। नौकरी में आपको बहुत अच्छे अवसर मिलेंगे, सैलरी में वृद्धि होगी, तो वहीं किसी बड़ी कंपनी से ऑफर आ सकता है। बड़े जो आपके उच्च अधिकारी हैं उनका सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही बिजनेस व्यापार में आप अगर पहले से निवेश किए हो तो लाभ होगा, या फिर आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो आपको लाभ जरूर होगा। साथ ही साथ दोस्तों बता दें कि अगर इसमें कोई फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं तो लाभ होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपका रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। इनकम में आय में वृद्धि देखने को मिलेगी। साथ ही इसमें आप आकस्मिक रूप से धन लाभ कमाते नजर आएंगे। तो दोस्तों ये चार राशियां ऐसी हैं जिनकी लॉटरी लग सकती है। जी हाँ दोस्तों, 19 अक्टूबर को 80 साल बाद जो दिख रहा है ये शरद पूर्णिमा का चांद, इस दिन माँ लक्ष्मी जी खास प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं, इसलिए इन चार राशि वाले जातकों के ऊपर सबसे ज़्यादा खुश नजर आ रही हैं। तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट में जय महालक्ष्मी अवश्य लिखें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। जय महालक्ष्मी।